मार्निय अध्यक जी मैं अप्रस्ताव करता हूं ये राश्पति की सेवा में निंगिकी सब्दों में एक संबेदन समावेदन प्रसूर की आजाए कि इस सत्र में संबेदन प्रस्तावा के चदस राश्पति के उस भासन के लिए जोनों ने 21 जनवरी दो हजार में प्रसूर को एक साथ संबेदन संसर की दोनों सभाओं के समझ देने की किरपा की है उनके अत्यंत आभारी है कि इस से बोलने की इजाज़त चाहता हूं और मैं प्रार्थना करूंगा कि एक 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 मुझे वाइडल एक हो गया जिसके कारण बोलने की कुछ कचना ही हो सकती है और अगर कचना ही आवे तो मैं थोड़ी देर के लिए बैच के भी बोलना चाहूं तो आप इजाज़त दिए कि एक मैं रोपर है जोड़ है जोड़ है एक लिए खा कि आप कर लोड़िएड की कुछ मर्यादा होती है इपि नहीं होती है यह है यह יהрах मन मर्जी करो गे क्या सब एक महिना होके नहीं समझती अध्यक्ष महोदे ये सोलह में लोक सभा के अंतिम सत्र का अंतिम सत्र में हम खरे है और इस अंतिम सत्र के बाद जब हम सब अपने खेत्र में लोटेंगे तो लोक सांत्रिक महाभारत का कमर प्रारंब होगा देश के अंदर इस बार जो महाभारत का जुद हुआ था धर्मजुद और दोनों पक्ष में सेनाएं बटी थी उसी तरह इस बाद हिंदुस्तान के इस आम्तुनाओं में दोनों तरफ सेनाएं बट रही है धर्म के भी सेनाएं बट रही है एक तरफ जब राश्पती जी अपने अभिभासन को प्रारंब करते हैं कि मुझे इस बाद की खुशी है कि हमारा देश गांधी जी के सपनों के अनुरूप नयतिता पर अधारी समादेशी समाज का निर्मान कर रहा है हमारा देश बाबा साहब दाक्टर भीमरा उंबेत कर दोरा सम्जिधान में दिये गए समाजी का रार्थिक नियाए के आदर्सों के साथ आगे बढ़ रहा है मेरी सरकार के पर्यासों में सोसन की राधिनिती के बुरुद्ध जन केतना की मसाल जलाने बाले डाक्टर राम नोह लोहिया के समानता पर अधारी समाज के पुटी आस्था अस्था अस्था दिखाई देती है परारंद में ही ऐसा कहा गया कि गांधी अमबेटर और लोहिया के सपनों को साकार करने का लक्ष इस सरकार का है गांधी भी उनकी दिश्थी थी कि समाज के सर्षे वो कमजोर है उसको बजट का अधिक से अधिक हिस्ता जाए बंदी जबाहालान नहरु से महत्मा गांधी ने कहा था कि तुम्हारे बजट की सफलता को मैं इस दिश्थी से दिखूंगा कि तुम्हारे बजट की राती सबसे निर्धन निर्वल जो है उसके पास में कितना जा रहा है अम्बेदकर जीने यही देखा था कि समाजिक क्रांती हो और समाज के सबसे निर्धन निर्वल कमजोर बर्चे हैं उन्हें भी समाज में समाज के साथ जीने का अधिकार मिले दाक्टर लोहिया ने समानता की बात की थी समानता की सब में समानता आए उच जीच का भेदना हो अमीर गरीब का भेदना हो और सब बरावर होके समानता हो और पिछरे बर्गों के मसीहा के रुपों उन्होंने इस देश में करांती की थी एक तरफ हम राश्पता महात्मा गांधी दूसरे तरफ गंतों के धारक अम्डेश का तीसरे तरफ पिछरे बरगों के मसीहा दाक्टर राम अनोह लोहिया को याद करके हुए इस भज़त को प्रारम किया गया है इसले में महा महिम RAश्पती जी को धन्यवाद देता हूँ उन्होंने इन तीन महात्माओं को याद किया है लोहिया जी की बात को इन्होंने कहा है तो मैं लोहिया जी के समानता की बात मैं कुछा आपए उध्रिक करना चाहता हूँ लोग सभा में 16 मार्ट 1965 को बहुत करके हुए दाचर लुहिया ने कहा था समाजबाद हर किसी अन्य सिध्धान की तरह एक होता है तो एक होता है पुटका एक होता है सगुन एक होता है मिर्गुन एक होता है सिध्धान एक होता है कार्ज करम समाजवाद से एक सिधी नीचे उत्रो उस सिधी का नाम है बराबरी उस बराबरी से एक सिधी नीचे उत्रो ये हैं महत्तिव जो हिंदुस्तान के सभी डाव गरी पिसान मज़़ों को समझना चाहिए उन्होंने कहा आर्थिक बरावरी, समाजिक बरावरी, राज़्पिय बरावरी, भार्मिक बरावरी और एक सीधी और नीशे उत्रों जब उसके बाद आएगी सम्ता, पंपुल सम्ता, सम्भव सम्ता देश के लिए अंदर आगर आर्थ कि बरावरी सबका अुछ रने के लिए जो कार्ण करन चलाये जा रहे हैं वह आर्थिक प्राबरी के लिए है आज आर्थिक दीश्टी कों से जो गरीर निर्धन निर्वल नीचे है उसको उपर उठाने के लिए सरकार की जोजनाएं चलती है क्या ये जन्धन जोजना निर्धन निर्वल गरीगों को उपर उठाने के लिए नहीं है आज हिंदुस्तान के लिए अंदर 34 करोर जन्धन खाता के जन्धन खाता खुले हैं और उसमें लगवग 84 पचासी हजार करोर रुपिया गाउं के गरीम मज़ूर पिसानों ने जमा कि आज गाउं की ये गरीमी मासा है जिनके पास में दस-पांच रुपे नहीं थे उन्होंने भी जीरो बाइलेंस पर अपने खाता को बेंट में खोला है और दुनिया के अंदर जितने खाता खुले हैं बेंट में उसमें से लगवग 55 परसी तक खाता केवल हिंदुस्तान के युथ भाज भारत की शौर बढ़ रहा है जादे से जादे लोग वच्चत करें उस वच्चत से हिंदुस्तान का कल्यान हो हिंदुस्तान के कोस्त में पैशा जाओ जिस से गाउं-गरी किसानों के लिए काम किया जाओ इसी के आर्थिक बराबरी को कम करने के लिए ही मिटा पाले होते हैं और जितना बराव उनका बात्रूम होता है अध्यक महोदे इतना बराव गरीमों का घर भी नहीं होता है इसलिए मैं परधान मंत्री जी को धन्यदा देना चाहता हूं कि उम्मिर्धन निर्वल गरीब जहां की गरीबनी माताएं सौच के लिए कश्व साथी वह Jeanne का काम है दूसरे तरफ समाधी घर अधर वरावरे को ही मिचाने का काम है इन जो जवनाओं के कारत लिए इंदुस्ट आन लोग हैं संपन हैं संबीद्ध हैं संपन क्लेगे में आग लगती है जीजाओं की इन गरीम नरेंजेर मोदी, आज हंदुस्तान में गरीवों के घर में सोचाले बनाके ये संभुष्षव सामंत लोगों के परावरी के घराम करना चाह रहे हैं इसे कलेज्ये में आध लग लग फी आज हिंदुस्तान के अंदर जो गाव में हमारे गड़ी भाई हैं उनको पुर्धान मंत्री आवाश जोजना से जो घड़ बनाए जा रहे हैं वो किसले बनाए जा रहे हैं अब लोग जिस्टा में समाजबादी थे डाक्टर लुहिया के आंदोलन में नहरा लगाते थे मांग रहा है हिंदुस्तान रोटी कप्रा और मकान अज नरेंद्र मोधी हर हिंदुस्तान को रोटी कप्रा और मकान देने के लिए परसी बद्ध हैं अरूस और एक दम को उखा उसे दम इन्दों के अंदर रोची मिलेगी तब जब किर्षी की उनती होगी तब जब खेत में पानी जाएगा तब गाटरॉ थे हर खेत में पानी हो हर खेत हाथ को काम हो जब खेत में पानी जाएगा तो खेतों में हर्याली आएगी तब उनके चेहरे पर लाली आएगी उनके घर में खुसाली आएगी और ये प्रधान मंत्री शिशाई जोजना के तहद जो हर खेत में पानी पहुचाने का काम शुरू हुआ है जिससे गाव के निर्धन गरीब उनमें खुसाली आएगी ये बड़े लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है या जक्ष महदे आज हिंदुस्तान में गाव के अंदर जो किसान है पर्धान मंत्री जी ने अभी सरकार में घुशना की है बजट में किसानों को हर किसान को जो लगु सिमान किसान है पांच एकर तक जमीन वाले किसान है तब को छे हजार रुपईया साल में दिया जाएगा अध्यक्ष महदे बहुत लोग रहते हैं बरे लोग जो उपहास करते हैं कोई कहते हैं सफरा रुपईया रोजी मिलेगा दिल्ली के इंसियार में बसने किसान जिन के लिए छो हजार रुपईया को चीमत नहीं है यह टीवी वाले ऐसे किसानों के मुह में वह भोपा लगा के अब उनसे पूछने हैं कि छे हजार रुपईया से क्या होगा अध्यक्ष महदे जिल्ली के इंसियार में हैं उनकी सारी जमीन चली गई है कर खाने बन जोरी बहुत जमीन है उनके लिए छो हजार रुपईया कोई कीमत है क्या वो दस हजार बीस हजार रुपईया रोज खरच करते हैं लेकिन एक सरफ मैं जिस बिहार से आता हूं पुर्वी उतर परदेश के लोग हैं या कहीं भी हिंदुसान के आसाम में और बंगाल में हुचा गया उन्होंने कहा कि छे हजार रुपईया हमारे लिए बहुत महत्तों रखता है हमारे लिए इसकी कीमत है हमारे घर में खुशाली आएगी